नमस्ते लतास किचिन में मैं लता जैन आपका स्वागत करती हूँ सूजी और बेसन का चिला बहुत ही स्वाधिस्ट और हेल्डी फूड है आज मैं आपके सामने बनाने जा रहे हूँ सूजी और बेसन का चिला आईए देखते हैं सूजी और बेसन का चिला बनाने के लिए किन चीजों की आवशक्ता होगी सूजी बेसन चिला बनाने के लिए इन चीजों की आवशक्ता होगी आधा कप सूजी, आधा कप वेशन, आधा शिमला मिर्च, एक हरी मिर्च, एक बड़ा टमाटर, एक चोथाई कप दही फेटी हुई, ओयल चिले सेखने के लिए दो बड़े चम्मच हराधनिया कटा हुई, एक चोथाई छोटा चम्मच अजवाईन, एक चोथाई छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चोथाई छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर, तीन चोथाई छोटा चम्मच नमक या स्वादानुसार, पानी बैटर बनाने के आएए सूजी बेशन चिला बनाना शुरू करते हैं सूजी बेशन का चिला बनाने के लिए सबसे पहले धः और सूजी को मिला कर आधे घंटे के लिए रख देंगे एक बड़े बावल में सूजी लेंगे आप इसमें दही डालेंगे थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर सूजी में मिलाएंगे थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसलिए घोलेंगे जिससे गुठली है ना पड़े थोड़ा सा पानी और डाल देंगे अब इस बैटर को डग कर रख देंगे आदा गंटा होने वाला है हम सब्जियों को चौप कर लेते हैं शिम्ला मिलच को चौपर से चौप कर लेंगे या हम इनको हाथ से भी बारिक-बारिक काच सकते हैं टमाटर के भी टुकड़े कर लेते हैं हरी मिर्च का डंठा रटाकर टुकड़े कर लेंगे अब चौपर में शिम्ला मिल्च और हरी मिल्च डालकर चौप करेंगे शिम्ला मिल्च चौप हो गई है इसको बाउन में निकाल लेंगे टमाटर के टुकड़े चौपर में डाल देंगे टमाटर चौप हो गया है टमाटर को बाउन में निकाल लेंगे आप मंचाही सबजी चिले में डाल सकते हैं जैसे पत्तागो भी चौप करके डाल सकते हैं गाजर डाल सकते हैं और फूल भी डाल सकते हैं सूजी फूल चुकी है अब हम इसमें बेशन भी डाल देंगे बैटर में थोड़ा सा पानी डालेंगे सूजी बैशन का बैटर बनाते हुए ध्यान रखना है कि इसमें बुठलिये ना पड़ें अब चौप सबजिया डाल देंगे अब इसमें सारे मसाले डाल देंगे अजवाइन भी डाल देंगे गरम मसाला डाल देंगे और नमक भी डाल देंगे थोड़ा सा पानी बाट आल देंगे बैटर बनकर तयार है अब एक नॉन इस्टिक तवा गरम करते हैं तवे के लिए गैस अन कर देंगे तवा गरम हो गया है गैस कम कर देते हैं अब एक नैपकिन से तवे को साफ करेंगे गैस इंपर रखेंगे अब एक कल्ची बैटर तवे के सेंटर में डालेंगे और इसको गोलाई में फैल आएंगे चिले के किनारों पर थोड़ा सा ओइल डालेंगे चिले का कलर चेंज हो गया है अब हम इसको फलेट देंगे गैस को थोड़ा बढ़ा देंगे चिले को फलेट देंगे चिले को दोनों तरफ से गोल्डन ब्राउन होने तब शेकेंगे चिलना सिख चुका है इसको पलेट में निकाल लेंगे तबे को पेपर नेप्टिन से साफ कर लेंगे अब एक कंची बैटर लेंगे और तबे के सेंटर पर डाल देंगे बैटर को गोलाई में फलाएंगे चिलना सिख गया है अब हम इसे एक पलेट में निकाल लेंगे इसी तरह सारे चिलने उतार लेंगे सूजी और बेशन का चिलना बनकर तयार है आप इने गर्मा गरम बैटर फास्ट में या गंच में किसी भी चक्नी के साथ सर्व कर सकते हैं सूजी और बेशन का चिलना देखने के लिए आपका धन्यवाद